आज हम बनाने जा रहे हैं dhokla. बहुत ही बढ़िया ये बनकर तैयार होता है, काफ़ी जालीदार बनता है, सॉफ्ट बनता है, जूसी बनकर ये तैयार होता है। मज़ा आ जाएगा आपको इसे खाकर ब्रेकफास्ट में, या कभी-कभार हम तो इसे देखिए लंच में भी खा लेते हैं, पेट भी भर जाता है, मन भी खुश हो जाता है। तो चलिए फिर फटाफट से शुरू करते हैं। तो dhokla बनाने के लिए यहाँ हमने बोल लिया है, उसके ऊपर छलनी रखेंगे क्योंकि हमें बेसन को छानना होता है। तो डेढ़ कप हमने यहाँ पर बेसन का लिया है और इसे हम इस तरीके से आराम आराम से छान लेंगे। इससे जो लम्स होते हैं, जो गुठलियाँ होती हैं बेसन में, वो बिल्कुल भी नहीं रहती हैं क्योंकि हम इसे छान रहे हैं। और जो बैटर बनता है वो काफ़ी स्मूथ बनकर तैयार होता है और ढोकले के लिए हमें काफ़ी स्मूथ बैटर चाहिए होता है। तो ये देखिए हमने इसे छान लिया है और अब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच चीनी, एक छोटा चम्मच नमक। नमक आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक नींबू का रस हम इसमें डाल देंगे और एक बड़ा चम्मच तेल, जो नॉर्मल तेल होता है जिससे हम सब्ज़ी वगैरह बनाते हैं, वो हमें लेना है। इसे मिक्स कर देंगे और मिक्स करने के बाद हम इसमें डाल देंगे पानी और उसके बाद हम इसका एक स्मूथ बैटर बनाकर तैयार करेंगे। अब एक बात का ध्यान रखना है कि पानी हमें बहुत सारा एक साथ नहीं डालना होता है, पानी हमें धीरे-धीरे डालना होता है और इसका बैटर तैयार करना होता है, क्योंकि एक तो हमें एकदम स्मूथ और क्रीमी बैटर चाहिए होता है इसका, और दूसरा जो हमें बैटर चाहिए होता है वो बहुत ज़्यादा पानी पानी वाला नहीं चाहिए, यानी बहता हुआ बैटर नहीं चाहिए और बहुत ज़्यादा थिक बैटर भी नहीं चाहिए। सेमी थिक बैटर चाहिए, यानी कि बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। ये देखिए एक बार मैं आपको दिखा देती हूँ, एकदम बढ़िया स्मूथ बैटर तैयार है और ये इसकी जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल इसी तरीके की रहेगी। थोड़ा गाढ़ा गाढ़ा सा, मोटा मोटा सा ये गिरना चाहिए जब आप इसे गिराएं। तो इसे ढक देते हैं और 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देते हैं। 10 मिनट में इसका रेस्ट हो जाएगा, तब तक हम आगे की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है एक स्टील का, मेरे पास में बड़ा सा टिफ़िन था, वो मैंने लिया है dhokla बनाने के लिए। आप चाहें तो छोटे स्टील के टिफ़िन ले सकते हैं, केक टिन ले सकते हैं या आप कोई थाली भी ले सकते हैं। अब इसे हम ग्रीस कर देंगे तेल लगाकर बढ़िया से। अब आप चाहें तो ब्रश से कीजिए या हाथ से कीजिए, साइड से अच्छे से हमें इसे तेल लगाकर ग्रीस करना है। उसके बाद में यहाँ पर हमने लिया है दो कप पानी कढ़ाई में, उसके ऊपर हमने ऐसे स्टैंड रखा हुआ है जिसके ऊपर हम ढोकले का टिन रखेंगे और इसे ढककर हाई फ्लेम पर हम उबाल आने देंगे। अब देखिए 10 मिनट हो चुके हैं, तो हम यहाँ बैटर भी चेक कर लेते हैं। 10 मिनट में बैटर अच्छा सेट हो गया है और एक बार हम इसे और मिक्स कर देते हैं। उसके बाद हम आगे का जो प्रोसेस है वो करेंगे।
तो अब हम इसमें डाल देंगे बेकिंग सोडा। तो लगभग आधा छोटा चम्मच हमने बेकिंग सोडा का लिया है और एक चम्मच पानी डालकर हम इसे लगातार एक से दो मिनट तक एक ही डायरेक्शन में घुमाते रहेंगे, ऑपोजिट डायरेक्शन में नहीं घुमाना है। और आप बेकिंग सोडा की जगह इनो का एक पूरा सैशे भी ले सकते हैं। आप चाहें तो ग्रीन वाला या ब्लू वाला जो पैकेट आता है इनो का वो यूज़ कीजिए। तो देखिए एक मिनट तक हमने इसे लगातार चलाया है, काफ़ी लाइट और फ्लफ़ी हो गया है ये। तो चलिए अब इसे हम डाल देंगे उसी केक टिन में जिसे हमने ग्रीस करके रखा हुआ है। केक टिन नहीं है, ये नॉर्मल टिफ़िन है मेरे पास में। तो इसे जितना भी बैटर है वो डाल देंगे और बैटर जैसे जा रहा है उसे वैसे ही जाने देंगे टिन के अंदर। हम इसे टैप नहीं करेंगे, लेवल करने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल। बैटर जब टिन के अंदर जाएगा उसके बाद उसे हिलाने की ज़रूरत ही नहीं है, उसे ऐसे ही हम छोड़ देंगे। उसके बाद ये देखिए पानी में भी अच्छा उबाल आ गया है। तो ये जो टिन है वो हम रख देंगे इस स्टैंड के ऊपर और उसके बाद हम इसे ढक कर लो से मीडियम फ्लेम पर 20 मिनट तक अच्छे से स्टीम होने देंगे। 20 मिनट में जो dhokla है वो बढ़िया बनकर तैयार हो जाता है। तो देखिए अब यहाँ पर 20 मिनट हो चुके हैं। हम dhokla एक बार चेक कर लेते हैं, नाइफ़ या टूथपिक डालकर चेक करेंगे। अगर क्लीन आता है तो बढ़िया बाहर निकाल देंगे इसे, और अगर क्लीन ये नहीं आता है तो इसे 2-3 मिनट के लिए हम और ढककर स्टीम होने देंगे। तो ये एकदम क्लीन आया है तो हम इसे बाहर निकालते हैं। थोड़ा सा इसे हम ठंडा होने देंगे और जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम इसका तड़का तैयार करते हैं। तो तड़का के लिए यहाँ हमने 2 चम्मच तेल लिया है। तेल गर्म होने पर हम डाल देंगे 1 चम्मच राई। जब राई तड़कने लग जाएगी थोड़ी सी हींग डाल देंगे, थोड़े से करी पत्ता डाल देंगे और हरी मिर्ची मैंने 5 से 6 हरी मिर्चियाँ ली हैं और उनको दो-दो पार्ट में लंबा लंबा काट लिया है। कुछ सेकंड्स के लिए या मान लीजिए 1 से 2 मिनट के लिए हम इसे ऐसे ही लगातार चलाते रहेंगे और जब हल्की हल्की से ये पक जाएंगी मिर्चियाँ उसके बाद हम इसमें डाल देंगे करीब करीब आधा कप पानी। पानी डालने के बाद में हम 2 चम्मच इसमें चीनी के भी डाल देंगे। अब हमें इसे तब तक पकाना है जब तक चीनी घुल नहीं जाती और पानी में एक अच्छा उबाल नहीं आ जाता। इसमें ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगेगा। पानी में उबाल आ जाएगा लगभग लगभग 1 मिनट के अंदर अंदर और चीनी भी इस टाइम तक घुल जाएगी। तो हम गैस को बंद कर देंगे, आधा नींबू का रस डाल देंगे, मिक्स कर देंगे। अब इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, यानी कि जब आप तड़का जो है वो डालें ढोकले के ऊपर तब वो गुनगुना होना चाहिए और dhokla भी उस टाइम गुनगुना ही होना चाहिए। तो dhokla तो देखिए हमने ये इस तरीके से बाहर निकाल दिया है, बहुत ही आसानी से बाहर आ जाता है, काफ़ी जालीदार है ये आप देख सकते हैं और काफ़ी सॉफ्ट ये बनकर तैयार हुआ है। इसे मैं काट रही हूँ, आपको जितने बड़े या छोटे पीसेस करने हैं उस हिसाब से आप इसे काट लीजिए। ऊपर से ये जो तड़का है वो हम डाल देंगे।
जितना भी तड़का हमने बनाया था इसमें डाल दीजिए। बहुत ही सॉफ्ट और ये जूसी बनकर तैयार होता है। ऊपर से थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ, थोड़ी नहीं खूब सारी धनिया की पत्तियाँ डालें, क्योंकि इसमें जो स्वाद आता है ना हरी मिर्ची का, करे पत्ते का, धनिए का, और तो वो, वो बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए बढ़िया सा dhokla हमारा बनकर तैयार है। ये देखिए बहुत सॉफ्ट और जालीदार बना है। इसे केचप या हरे धनिए की चटनी के साथ में आप इंजॉय कीजिए। और कैसी लगी है रेसिपी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।